जय हिंद, आप सभी का मेरे डिफेंस चैनल पर स्वागत है। तो आज के डिफेंस अपडेट वीडियो में हम यह डिस्कशन करेंगे कि क्यों भारत को जल्द से जल्द एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट खरीदना चाहिए या अपना फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट के ऊपर बहुत तेज़ी से काम करना चाहिए। तो इसके बारे में हम डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं। तो अगर आप मेरे डिफेंस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत जरूर लिखिएगा। और उसके अलावा अगर आपको मेरा डिफेंस के रिलेटेड कंटेंट अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक भी कर सकते हो। और आपको डिफेंस के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप अपना क्वेश्चन कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, जिसका आंसर मैं अपने आने वाले वीडियो में दे दूंगा। तो आज के डिफेंस अपडेट वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप सभी को पता होगा कि भारत AMCA नाम के एक फिफ्थ जनरेशन के फाइटर जेट के ऊपर काम कर रहा है, जो कि 2030 से लेकर 35 तक आपको देखने को मिल सकता है। पर तब तक चाइना सिक्स जनरेशन के फाइटर जेट के ऊपर भी शिफ्ट हो जाएगा, यानी कि टेक्नोलॉजिकल बहुत ही एडवांटेज मिल जाएगा। और इसके अलावा बात करें तो अभी फिलहाल चाइना के पास फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट भी मौजूद है। तो इसको काउंटर करने के लिए हमने रफाल फाइटर जेट को ख़रीदा है, पर रफाल उतने बड़े नंबर में नहीं है। और उसके अलावा चाइना अपने फिफ्थ जनरेशन की फ्लीट को लगातार बढ़ा रहा है। और उसके अलावा बात करें तो पाकिस्तान भी अपनी वायुसेना को लगातार मजबूत बनाने में लगा हुआ है। तो भले ही उनके पास पैसे नहीं है, पर वो जैसे तैसे जुगाड़ करके नए नए फाइटर जेट अपनी वायुसेना में इंडक्ट कर रहे हैं। तो भारत को चाइना पाकिस्तान को एक साथ काउंटर करना है। भारत को एक बड़े नंबर में नहीं तो लिमिटेड नंबर में भी फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट खरीद लेने चाहिए, जिसकी वजह से चाइना पाकिस्तान के ऊपर एक तरह से प्रेशर बना रहेगा कि भारत के पास भी फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट मौजूद है। तो भले ही भारत रशिया से S U fifty seven Felon को खरीदे या अमेरिका के पास है F thirty five fighter jet, limited number में फाइटर जेट खरीदने से क्या होगा कि AMCA प्रोजेक्ट के ऊपर उतना इम्पैक्ट भी नहीं आएगा। और उसके अलावा जब AMCA बन जाएगा तो अपनी कमान संभालेगा। तो होप आपको मेरा इन्फॉर्मेटिव वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।